हे दोस्तों, देखिए वैसे तो देश में टाटा का जो दूसरा नाम है वो ट्रस्ट है, लेकिन फिर भी इस ट्रस्ट के साथ अगर company में जो हमारा शेयर होल्डिंग पैटर्न है वो अच्छा हो, promoter holding F I I D I अच्छी हो, तो ये ट्रस्ट और भी पक्का हो जाता है। देखिए पहले इस company में हम जो देखने वाले हैं वो प्रमोटर होल्डिंग ही देखने वाले हैं। देखिए चौवालीस परसेंट प्रमोटर, पंद्रह सैंतीस एफ I I, और साथ में देखेंगे तो एफ I जो है बढ़ा ही रहे हैं, घटा नहीं रहे हैं कहीं भी। इसके बाद चार परसेंट लगभग DII हैं, DII ने थोड़ा सा कम किया है, और पब्लिक के पास है फिर सिर्फ छत्तीस परसेंट। company के देखिए रिजर्व देखते हैं तो जहां कहीं सिर्फ डेढ़ सौ करोड़ के रिजर्व हुआ करते थे वहां सोलह सौ करोड़ के रिजर्व हो चुके हैं। और जहां कर्जा हुआ करता था कभी चौंतीस करोड़ का, उनसठ करोड़ का, तो कर्जा भी थोड़ा सा बढ़ा है, इसमें एक सौ सतासी करोड़ का हुआ है। लेकिन इस रिजर्व के सामने ये कर्जा बहुत कम है, लगभग पाँच परसेंट ही कर्ज है company के पास। तो कोई इसमें डरने वाली बात नहीं है, बहुत लगभग डेप्ट फ्री ही है ऑलमोस्ट। company की सेल्स ग्रोथ देखिए, बहुत ही शानदार सेल्स ग्रोथ है। दस साल में सत्रह, पाँच साल में पंद्रह, सोलह तीन सालों में और इकतीस परसेंट इस साल से है। प्रॉफिट ग्रोथ देखिए तो छियालीस परसेंट का इस साल और सी ए जी आर एक सौ चार परसेंट पिछले तीन सालों से। और company जो है I T sector से है, तो IT sector इस साल थोड़ा सा माइनस में रहा ही है, वो आपको सबको पता ही है, तो इस साल कम रही। बाकी रिटर्न ऑन इक्विटी हर बार तीस परसेंट से ऊपर रही है, बहुत शानदार रिटर्न ऑन इक्विटी है। तो देखिए company का कामकाज देख लेते हैं। यहाँ आप company का नाम भी देख सकते हैं, Tata elxsi। करती क्या है देखिए, ये जो है world leading provider of design and technology services across industries including automobile, media, communication और हेल्थ केयर में भी है company. और साथ ही साथ देखिए हेल्थ केयर में Tata Elxsi provide integrated service for research and strategy. Research भी company provide कराती है, स्ट्रेटजी भी, सॉफ्टवेयर भी बनाती है। तो बहुत अच्छा company का जो है एक बिजनेस मॉडल है। यहाँ पर आप देख सकते हैं। अगर जियोग्राफिकली इसको देखें तो अमेरिका से आता है छत्तीस परसेंट, इंडिया में तेरह परसेंट कामकाज होता है और रेस्ट ऑफ वर्ल्ड में चौदह परसेंट का है, तो बहुत शानदार है। और यहाँ देखिए यूरोप से thirty six point five percent Europe में काम करती है company. तो ज़्यादातर जो है रेवेन्यू बाहर से ही आता है और जो बिग कंट्रीज हैं, जो बिग इकोनॉमिक कंट्री हैं, वहाँ से आता है इसका रेवेन्यू, तो एक शानदार है। और देख लेते हैं, देखिए इंडस्ट्री जो ये इंडस्ट्री वाइज का रेवेन्यू देखते हैं तो देखेंगे कम्युनिकेशन और ब्रॉडकास्टिंग से आता है चौवालीस परसेंट का, और यहाँ देखेंगे तो ट्रांसपोर्टेशन से भी आता है इकतालीस परसेंट, और हेल्थ केयर और मेडिसिन से दस परसेंट का है, अदर से चार परसेंट का।
तो company के बारे में तो आपको पीछे बता ही दिया है, Tata elxsi है company, छः हज़ार नौ सौ आठ रुपये का शेयर प्राइस है। देखिए डिस्काउंट पे मिल रहा है। company लगभग साढ़े नौ दस हज़ार के आसपास भी शेयर इसका ट्रेड कर रहा था, फिर जैसे ही डाउनफॉल आया तो माइनस में आ गई थी company. अब छः हज़ार नौ सौ रुपये पर ट्रेड कर रहा है। तैंतालीस हज़ार करोड़ की company है, छः हज़ार नौ सौ का शेयर प्राइस है। और हाई और लो देखेंगे तो दस हज़ार सात सौ साठ रुपये हाई गया था और लो है बावन सौ तिरसठ रुपये का, मतलब लो के पास ही मिल रहा है। और पी है चौंसठ का, थोड़ा सा महंगा हल्का सा। बुक वैल्यू दो सौ बहत्तर की, फेस वैल्यू दस की है, तो स्प्लिट भी देखने को मिल सकता है। R O C sorry R O E सैंतीस परसेंट और आर ओ सी ई सैंतालीस पॉइंट सात परसेंट है, बहुत शानदार है। और देखिए कुछ लोग कहते हैं कि पेनी शेयर बताइए, छोटे शेयर, तो मैं उनसे कहना चाहूँगा कि भाई आप ये क्यों देखते हैं कि शेयर एक रुपये का हो, हमने शेयर एक रुपये का नहीं देखना है, हमने इंडस्ट्री देखो ना, यहाँ पर देखो, मान लीजिए ये तैंतालीस करोड़ की company है, इसका शेयर प्राइस आपको आज छः हज़ार रुपये का मिल रहा है, छः हज़ार नौ सौ रुपये। कोई और तैंतालीस हज़ार करोड़ की company है, उसका भी आपको शेयर प्राइस जो है उसका एक रुपया है, तो उसका स्टॉक आपको एक रुपये मिल रहा है। लेकिन अगर आप उसको छः हज़ार रुपये लगाएंगे तो आपकी वैल्यू तो वही है ना। अगर ये कल को तैंतालीस हज़ार से चार लाख तीस हज़ार पहुँचती है तो आपका एक रुपया जो है ये इसके हिसाब से इसके सापेक्ष बढ़ेगा, सौ गुना हो जाएगा आपका एक रुपया यहाँ से। तो इसके साथ ही देखिए इसको भी अगर ये भी तैंतालीस से तैंतालीस हज़ार से तैंतालीस लाख पहुँचती है तो ये भी तो सौ गुना होगा ना, आप इसको समझो। तो वैल्यू जो है यहाँ से देखो करो, ना कि शेयर प्राइस से। एक रुपये का शेयर है, अगर वो सौ गुना होगा तो सौ बनेगा, ये भी तो बन सकता है ना। तैंतालीस हज़ार करोड़ की company भाई वो है, तैंतालीस की ये है। तो इसलिए अच्छी company में इन्वेस्ट करो, ये मत देखो कि एक रुपये का है शेयर या एक हज़ार का है, ये नहीं देखना चाहिए मार्केट में। company में देखिए प्रोज देखते हैं और कुछ कॉन्स। तो प्रोज में एक देखिए गिफ्ट क्वार्टर जो है देने वाली है company, अच्छा है। सी ए जी आर है पिछले पाँच सालों में छब्बीस परसेंट का और आर ओ ई है इकतीस पॉइंट सिक्स का। company एक डिविडेंड भी देती है, इसका डिविडेंड यील्ड देख सकते हो छप्पन परसेंट का है, एक गुड डिविडेंड यील्ड है। स्टॉक ये कौन में है, देखिए स्टॉक पच्चीस गुना बुक वैल्यू से ऊपर है, तो ये हो जाता है। कारण वही कई बार बताया है आपको कि अच्छे प्रॉफिट जब company करती है तो हो जाता है। लास्ट में देखिए company जो है अपने सेक्टर में टॉप पर है। तो देखिए दोस्तों वीडियो अगर पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और शेयर कीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।